हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome back on Mathix YouTube channel. इस वीडियो में हम समझने वाले हैं question 8 of exercise 7.2 from your NCERT books, class 10 chapter Coordinate Geometry. ये सारे क्वेश्चंस पेज 167 पे दिए गए हैं। If you are new to this channel, if you are watching our video for the very first time, बच्चों सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर कोई बच्चा है तो सब्सक्राइब कर ले, कोई बड़ा भी है तो आशीर्वाद दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें ग्रो करने में हेल्प कीजिए। Let us move on to this question without wasting any time. Question 8 क्या है आसानी से समझते हैं। If A and B are minus two minus two, ठीक है, A and B, A और B दो पॉइंट्स है बच्चों, लिख लेते हैं। चलो let us draw, draw जरूर करना है, Coordinate Geometry है भैया, ड्रॉ तो करना ही पड़ेगा। ये हो गया बच्चों A, let us से ये A है and this is let us say B, ठीक है। A कितना है बच्चों, it is minus two comma minus two, ठीक है। B कितना है, it is two comma minus four. अब ये हो गया A और B। बच्चों ये बोल रहे हैं find the coordinates of P, आपको P के कोऑर्डिनेट्स निकालना है, P तो कहीं दिख ही नहीं रहा। चलो आगे पढ़ते हैं। सच that AP, आपको एक चीज दी गई है, मैं यहां साइड में लिख रहा हूं, आपको समझाऊंगा भी मैं। AP is equal to three upon seven A B, ये आपको दिया गया है बच्चों। And P lies on the line segment AB. P जो है बच्चों वो लाइन सेगमेंट, जैसे अपन ने P यहां बना लिया, AB पर ही P है बच्चों। अब P के अपन को कोऑर्डिनेट्स निकालना है, अपन एक काम करते हैं, इनको x, y मान लेते हैं, है ना बच्चों। ये क्या हो जाएगा आपको पता है सर, ये हो जाएगा x1, ये हो जाएगा सर y1, sir ये हो जाएगा x2, sir ये हो जाएगा y2। अब सर हमने तो वीडियोस देखी हैं, सर हमें तो आता है, ये पॉइंट है लाइन के डिवीजन वाला पॉइंट, सेक्शन बनाने वाला पॉइंट, और सेक्शन बनाने वाले पॉइंट के x और y को हम सेक्शन फॉर्मूला से निकाल सकते हैं, सब सही है। पर बच्चों हमें सेक्शन फॉर्मूला में m1 और m2 भी तो चाहिए पड़ते हैं। M1 है बच्चों AP, बेसिकली m1 जो है वो AP है, ये पहला टुकड़ा, और दूसरा m2 है बच्चों PB। गौर से देखो PB, बच्चों पता करना है ये कैसे आएगा, इसको बच्चों ये पोर्शन लाकर देगा अपन को, पता कैसे, बहुत आसान है, सुनो समझो।
बच्चों जो ए पी है और जो three upon seven A B, three upon seven A B, गौर से देखना बच्चों, ये मैं आपको रफ रफ नहीं है वैसे, आप ये कॉपी करना चाहिए आपको। जैसे ये है तो बच्चों ये थ्री अपॉन सेवन के साथ मल्टीप्लाई में है ए बी। अगर मैं कहूं इस ए बी को एल एच एस में भेजो तो ए पी के नीचे आ जाएगा, डिवाइड करेगा ये। लो भैया थ्री रेशियो सेवन। बच्चों गौर से समझना, रफ समझा रहा हूं आपको रफली। बच्चों ये ए पी के सामने क्या है तीन, थ्री, ए बी के सामने क्या है सेवन। गौर से देखना बच्चों, ये है ए, बीच में है कहीं पी, ये पी है बच्चों, और ये अपन ने लिखा बी। अब बच्चों गौर से देखना, ए पी जो ये फर्स्ट टुकड़ा है ना थ्री, तो अपन एक काम करते हैं यहां बना लेते हैं कि सर ये थ्री के बराबर है। For example A B, A B बच्चों, ए बी को नीचे बुला के ए बी के सामने लिखा हुआ है सेवन, तो बच्चों इधर ये बनाते हैं कि सर ये पूरा है सेवन। बच्चों गौर से बताओ इस पूरे सेवन में से ये थ्री अगर हम हटा दें तो पीबी कितना आएगा बच्चों? गौर से बताओ, ये पूरा तो सेवन है, देखो ए बी पूरा सेवन है, सेवन में से मुझे ए पी हटा दो, अगर ये हटाना है तो बच्चों ये फोर आएगा ना, है ना, सेवन, ये पूरा सेवन है ए बी, ए बी में से बच्चों ए पी जो तीन लिखा, थ्री लिखा उसके सामने उसको हटा दो तो पी बी आ जाएगा, और हमें पी बी की ही आवश्यकता थी, वी नीड पी बी। तो बच्चों ए पी, ए पी हो जाएगा थ्री और पी बी हो जाएगा फोर, तो ये रेशियो जो आया ये आया बच्चों थ्री रेशियो फोर बच्चों, यानी एम वन थ्री और M two four. I hope आपको समझ में आया होगा। इस फ्रैक्शन का खेल था बच्चों पूरा, गेटिंग माय पॉइंट, ये पूरा गेम इस फ्रैक्शन का था। अब बच्चों हम लिखते हैं यहां पर एम वन का वॉइस, वॉइस कह रहा हूं, वैल्यू जो एम वन का वैल्यू है वो थ्री हो गया, एम टू फोर हो गया, तो ये थ्री और एम टू को लिख देते हैं फोर, और बच्चों X one Y one X two Y two already है। Let us find this P, P का एक्स और पी का वाई। चलो अपन एक पूरा वैल्यू बना लेते हैं, ऐसे एक पूरी लाइन बना लेते हैं। और बच्चों ये हो गया अपना ए जो कि है minus two comma minus two, बच्चों ये अपना बी हो गया, दिस इज बी, और ये है बच्चों अपना टू कॉमा माइनस फोर, और बच्चों यहां कहीं हम पी लिख देते हैं, पी, ठीक है, ये हो गया पी जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स कॉमा वाई, जो अपन सेक्शन फॉर्मूले से निकालेंगे। ये पी सेक्शन बना रहा है तो इसके फॉर्मूले, इसका अपन एक्स और वाई फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ठीक है। एम वन बच्चों थ्री और ये पी बी जो एम टू पी बी आया था ये आया था फोर, तो ये फोर हो गया बच्चों, सेवन में से थ्री को माइनस कर दो, फोर आ जाएगा पी बी। चलो बच्चों अब अपन फॉर्मूला लगाते हैं, एक्स निकालते हैं बच्चों। एक्स का फॉर्मूला होता है M one X two plus M two X one Upon m one plus m two बच्चों, ठीक है। सॉल्व किया जाए बच्चों, एम वन थ्री थ्री और एक्स टू, एक्स टू ये है बच्चों, एक्स टू इज दिस, देखो एक्स टू टू था ना तो टू है बच्चों ये, तो x is equal to m one है बच्चों थ्री इंटू एक्स टू है बच्चों टू प्लस एम टू बच्चों, एम टू है four, x one, x one है माइनस टू, देखो ये एक्स वन माइनस टू, तो ये लिखते हैं four into minus two bracket close upon m one plus m two, M one है थ्री, एम टू है फोर, थ्री प्लस फोर बच्चों। समझ में आ रहा है? आई होप समझ में आ रहा होगा, थोड़ा छोटा लिख रहा हूं जानबूझ के। थ्री टू ज़ा सिक्स और फोर का टू ज़ा एट, माइनस का एट अपॉन सेवन बच्चों, ये आया minus two upon seven, answer का एक हिस्सा आ गया माइनस टू अपॉन सेवन, जो एक्स निकला ये आ गया बच्चों। अब निकालते हैं वाई, ये आ गया, अब वाई निकालते हैं बच्चों। चलो भाई वाई निकालने के लिए मुझे ये इरेज करना पड़ेगा। आई होप आप ये कॉपी करोगे, this is not rough, actually मैंने उसको रफ बोला था पर वो रफ है नहीं है, ठीक है। वो भी आप लोग शो कर सकते हो कि भैया एम वन एम टू मैंने ऐसे निकाला, ठीक है। So let me just erase these all things. चलो भैया इरेज हो जाओ, ओके। चलो let us work on to y. अब हम सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे इस डिवाइडिंग पॉइंट पी के वाई ढूंढने में। चलो भाई अब अपन वाई पे काम करना शुरू करें। वाई का फॉर्मूला होगा m one y two plus m two y one, ठीक है, और upon m one plus m two बच्चों, है ना। चलो लेट स्टार्ट नाउ। चलो भाई y का वैल्यू निकालते हैं। Y is equal to m one is three into y two, y two, y two ये है माइनस फोर है वाई टू, तो अपन माइनस का फोर लिख देते हैं, प्लस एम टू है फोर इंटू वाई वन है, वाई वन है माइनस टू, तो माइनस का टू लिख दिया जाए, upon m one plus m two यानी three plus four, m one is three, three plus four. चलो भाई वैल्यू सॉल्व करते हैं बच्चों। Y is equal to minus twelve minus eight upon seven, four three ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, माइनस एट, बच्चों माइनस ट्वेंटी अपॉन सेवन आया, माइनस ट्वेंटी अपॉन सेवन बच्चों ये अपना दूसरा आंसर आ गया। Therefore we can say that coordinates of P, coordinates of P निकाल लो भाई क्या है, x comma y minus two upon seven comma minus twenty upon seven. This is our answer, answer for this question बच्चों। आई होप आपको समझ में आया होगा। शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना। बहुत मेहनत लगती है, बहुत मेहनत लगती है बच्चों वीडियोस बनाकर एडिट करके आप तक पहुंचाने में। Don't forget to share with your friends also. Next question में मिलते हैं। Happy learning.